नमस्कार, मैं हूं प्रशांत कटारे। Alarm जगाता है उन जिम्मेदारों को जिनकी आंखें सच को देखकर भी अनदेखा करती हैं। नींद उड़ाता है उस लापरवाह सिस्टम की जिसकी कीमत चुकाती है पब्लिक। आज Alarm में होगा ऑपरेशन लापता सिटी बसें। chhattisgarh में बड़े ही शान से हरी झंडी दिखाकर सिटी बसों को सड़क पर दौड़ाया गया था। पब्लिक भी खुश थी, लेकिन सिटी बसों के सफर में रोड़े भी हैं, गड्ढे भी हैं, स्पीड ब्रेकर भी, और अब तो दावों का ब्रेक ही फेल हो गया है क्योंकि सिटी बसें बन गई हैं कबाड़।
City bus के पहिए जाम, कौन छलका रहा जाम?
इसके टायर गायब हो गए, इसके पुर्जे पुर्जे जो है चोरी हो चुके हैं। यहाँ पर बैठने के लिए यात्रियों के लिए सीट बनाई गई थी, यहाँ तक ये सीट भी गायब हो गई है।
देख सकते हैं आप कि किस तरीके से ये कबाड़ पे तब्दील हो चुका है। यहाँ पर जो है लोग आते हैं और शराबखोरी भी करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ दारू की बॉटलें, बियर की बॉटलें जो है यहाँ पर मौजूद है। ये आप देख सकते हैं कि उनके डब्बे यहाँ पर मौजूद हैं।
जिम्मेदार मौन, पब्लिक परेशान।
लेकिन देख के तस्वीर देख के नहीं लगता है कि इन सिटी बसों का फिर से सड़कों में दौड़ेगी। पूरी जो सीट है वो भी खराब हो चुकी है। ये एक तरफ से एक इसे गोदाम के रूप में बना दिया गया है और जो सुविधाएं जो लाखों करोड़ की लागत से जो ये सिटी बस का यहाँ लाया गया था जगदलपुर में, उसकी स्थिति तस्वीर देख बता रही है कि उसकी स्थिति किस प्रकार है। City bus.
नहीं, जब सिटी बस पहली पहली बार आया था तो मैं उसको लाल बाग के ग्राउंड में देखा था और वो शहर में कब चला और कब उसका हालत कंडम हो गया, ये तो 99% लोग जगदलपुर के जो निवासी हैं वो बोल नहीं पाएंगे कि वो बस है कहाँ।
महंगा किराया, पब्लिक का माथा ठनठनाया।
यहाँ पे सिटी बस नहीं चलता है, तो कॉलेज आने जाने के लिए लोकल जांजगीर में भी अगर कुछ काम हो तो प्राइवेट बसेस से आना पड़ता है और प्राइवेट बस का किराया इतना ज़्यादा होता है कि एज ए स्टूडेंट हमारे पास इतनी पॉकेट मनी नहीं होती जितना कि सारा पैसा हमारे किराए में चला जाता है।
ये सफर कैसे होगा आसान? पब्लिक ट्रांसपोर्ट का बुरा हाल।
घाटे का रोना, धूल खा रहे करोड़ों।
बस में आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह के यहाँ उपद्रवी तत्व के लोग जो है कोरोना काल के बाद जब यहाँ स्थायी खड़े हुए बस, तो उसमें यहाँ सारे शीशा फोड़ दिए हैं, सीट को निकाल दिए गए हैं, एक दो बस में आग भी लगा दी गई है। स्पष्ट दिख रहा है कि जलकर खाक हो गया है कुछ सिटी बस।
बसें खा रही धूल, किससे हुई ये भूल? पहिए, इंजन, सीटें गायब, चोरी हुए कल पुर्जे। कब मिलेगा ग्रीन सिग्नल और कितने स्पीड ब्रेकर्स? बड़े धोखे हैं इस राह में।
जो कवर्धा शहर के लिए 4 कवर्धा जिले को मिली थी, तत्कालीन रमन सरकार के द्वारा इसे शुरू किया गया था। लेकिन जैसे ही इसकी शुरुआत हुई, निजी जो बस संचालक कंपनी है उसके द्वारा जो है इसी का संचालन किया गया था, लेकिन ये कुछ ही समय बाद जो है पूरी तरह से बंद हो गई।
सिस्टम के दावों का ब्रेक फेल। ऑपरेशन लापता सिटी बस।
तो सिटी बसें अब chhattisgarh में किसी सब्ज बाग से कम नहीं। सपना तो दिखाया गया था लोगों को कम किराए में आरामदायक सफर मिलेगा, लेकिन सिटी बस खुद कबाड़ हो रही है। इधर सिटी बसों के पहिए जाम क्यों हुए, लोगों की परेशानी ही बढ़ गई। प्राइवेट बस ऑपरेटर हो या फिर ऑटो वाले, मनचाहा किराया वसूल कर रहे हैं। सुनिए लोगों की जुबानी इस दर्द की कहानी।
टायर गायब हो गए, इसके पुर्जे पुर्जे जो है चोरी हो चुके हैं। यहाँ पर बैठने के लिए यात्रियों के लिए सीट बनाई गई थी, यहाँ तक ये सीट भी गायब हो गई है।
ये ढांचा देख रहे हैं आप, सिटी बस है ये, लेकिन इसकी हालत बताने के लिए काफी है कि सिस्टम की मरम्मत जरूरी है। कभी इस बस में मुसाफिर सफर करते थे, लेकिन अब बस कबाड़ बन गई है। पुर्जा पुर्जा चोरी हो गए। बिलासपुर में 2011 में 50 सिटी बसों को सड़कों पर उतारा गया, लेकिन कोरोना काल में बस के पहिए थमे और फिर लोग बेबस हो गए। कोनी बस डिपो में बस खड़ी कर दी गई।
स्टूडेंट लोग को बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है, ऑटो को मुंह मांगा किराया देना पड़ता है कॉलेज तक जाने के लिए। सिटी बस जब थी, मतलब चलती थी तो ऐसा नहीं था, मतलब एक रीजनेबल रेट में हम लोग कॉलेज जा पाते थे। समस्याएं तो बहुत हैं, तो मेरा तो प्रशासन से अनुरोध है कि जल्द से जल्द सिटी बस को चालू करनी चाहिए।
करोड़ों का खर्चा हुआ, जो अब बर्बादी की कहानी सुना रहा है। प्रशासन की अनदेखी और ठेका कंपनी की लापरवाही ने इन बसों को कबाड़ में बदल दिया है। बचा है तो सिर्फ ढांचा। अब नगर निगम के अधिकारी ई बस चलाने की बात कर रहे हैं।
सिटी बस संचालन ई बस सेवा के लिए हम नगर निगम बिलासपुर का भी सिलेक्शन किया गया है बिलासपुर शहर का। उसमें कुल हमको सेंट्रल गवर्नमेंट से 50 ई बस मिलेगा और जैसे ही मिलेगा उसके बाद ई बस की सेवा बिलासपुर में प्रारंभ की जाएगी।
कवर्धा में भी वही बद से बदतर हालत में सिटी बसें। 2014 में करीब 4 करोड़ 50 लाख रुपए खर्च करके 10 सिटी बसों की सौगात मिली। लोगों को लगा कि चलो अब सफर आसान होगा, लेकिन 5 साल से सिटी बसें कबाड़ में तब्दील हो गई।
करोड़ों रुपए के जो बस हैं वो धूल खाते खड़े हुए हैं, पूरे कबाड़ में तब्दील हो गए हैं। इनकी जो पार्ट्स हैं वो गायब हो चुके हैं। कई बसें ऐसी हैं जिनके टायर भी नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि सिटी बस सेवा का और कवर्धा जिले में क्या हाल है।
जिम्मेदारों का जवाब भी सुन लीजिए।
बहुत चलने लायक स्थिति में नहीं है। धनी ट्रेवल्स को दिया गया था। अभी रेगुलर पत्राचार और चर्चा हो रही है नगर निगम आयुक्त से, जो सेक्रेटरी हैं, और यहाँ कबीरधाम जिला अर्बन पब्लिक सोसाइटी गठन इस जिले में नए रूप से हो गया है।
कवर्धा के बाद जांजगीर चांपा, जर्जर हालत में सिटी बसें, जो लग रहा है अंतिम सांसें गिन रही हैं।
सिटी बस में आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह के यहाँ उपद्रवी तत्व के लोग जो है कोरोना काल के बाद जब यहाँ स्थायी खड़े हुए बस, तो उसमें यहाँ सारे शीशा फोड़ दिए हैं, सीट को निकाल दिए गए हैं, एक दो बस में आग भी लगा दी गई है। स्पष्ट दिख रहा है कि जलकर खाक हो गया है कुछ सिटी बस।
सरकार की जब योजना थी, किस कारण से रुका मैं नहीं कहना चाहूँगा, पर मैं वर्तमान सरकार से अपील करना चाहूँगा कि सिटी बस को पुनः चालू करें, जिससे कम शुल्क पर नियमित रूप से अपनी यात्रा वो कर सके, अपने गंतव्य तक पहुंच सके।
सिटी बसें मिले या ना मिले, बस मिल रहा है तो आश्वासन।
बंद पड़ा हुआ है और वाहन भी जर्जर हो गए हैं। अब आगामी शासन को अवगत कराया जाएगा इसके बारे में और शीघ्र ही प्रारंभ करने का प्रयास किया जाएगा।
कब आसान होगा लोगों का सफर?
देखिए, बहुत सारी योजनाएं हम लेकर आ रहे हैं। लोगों को अच्छी पब्लिक ट्रांसपोर्ट सुविधा मिले, इसके लिए सरकार, केंद्र सरकार के सहयोग से भी हम लगातार काम कर रहे हैं। आने वाले दिनों में अच्छी पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सुविधा हम मुहैया कराएंगे।
लापरवाही की कहानी कई साल से बदस्तूर जारी है। आखिर कब बदलेगी सूरत? बिलासपुर से उमेश मौर्य, कवर्धा से मनीष मिश्रा और जांजगीर चांपा में कैलाश कश्यप के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, news 18, madhya Pradesh, Chhattisgarh.
तो दरअसल शासन की ओर से सिटी बसें चलाई गई थी तमाम बड़े शहर रायपुर, बिलासपुर, जगदलपुर सहित तमाम दूसरे शहरों में भी, लेकिन अब हाल क्या है ये आपने इस रिपोर्ट के जरिए जरूर समझ लिया होगा। बचा है नहीं बसों में कुछ, ना सीटें बची हैं, ना स्टीयरिंग बची है, ना खिड़कियां बची हैं, बस बचा है तो मामूली एक ढांचा। फिर दोबारा प्रशासन या कहें निगम ये दावा कर रहा है कि फिर से सिटी बसें चलेंगी, लेकिन चलेंगी कैसे ये सवाल है। उमेश मौर्य हमारे साथ जुड़ गए हैं और जानकारी के साथ। उमेश, बसों की तस्वीर हम देख रहे थे, बसों में कुछ बचा है नहीं, फिर यह दावा कैसे कि आखिर चलेंगी कैसे, बसों में कुछ हो भी?
प्रशांत जी देखिए, जिस तरीके से न्यूज़ 18 की टीम उस जगह पे पड़ताल की, बस डिपो का पड़ताल किया, तो वहां पर देखा कि पूरे जो बसेस हैं वो पूरी तरीके से कंडम हो चुकी है।
जी
इवन उसके जो पुर्जे हैं वो चोरी हो गए हैं, जो इंजन गाड़ी को आगे बढ़ाती है वो इंजन तक चोरी हो गए। हालांकि अब नगर निगम का ये कहना है कि उसकी मरम्मत का कार्य किया जा रहा है। जब मैकेनिक से हमारी बात हुई कि एक बस पे कितना खर्चा आएगा, तो उनका साफ तौर पर यह कहना था एक बस के पीछे 5 लाख रुपए खर्च होंगे। अब समझिए 41 बस है, ऐसे में लगभग 2 करोड़ से अधिक रुपए जो है उस पर खर्च होंगे।
जी
हमारे साथ सीधे शहर की जनता है, आखिर उनको किस तरीके से इस बस का लाभ मिल रहा था, अब चूंकि बस खराब होके चुके हैं, कंडम पड़े हुए नहीं चल रहे, तो क्या तकलीफ हो रही है?
उसमें तकलीफ ये हो रही, जनता को बहुत परेशानी हो रही है। ऑटो में ज़रूरत से ज़्यादा किराया देना पड़ रहा है और सिटी बस ना होने से जनता बहुत अधिक परेशान है। मैं तो शासन से ये कहता हूँ कि नई बस अगर रख रही तो उसकी रख रखाव के लिए सुनियोजित ढंग से, अच्छे ढंग से रखना चाहिए, तभी बस आगे बढ़ेगी।
आप बताइए किस तरह की परेशानी हो रही है नहीं चलने से?
परेशानी तो जनता को बहुत ज़्यादा हो रही है और बसेस चलना चाहिए। और जो विशेष बात यह है कि बसों का जो रख रखाव है वो सही तरीके से होना चाहिए और उसके जो मैनेजमेंट में, प्रबंधन में जो कमी है उसको प्रशासन को उसकी ओर ध्यान देना चाहिए। जनता की सुविधा की चीज़ है और निस्संदेह ये सही तरीके से चलना चाहिए।
कोरोना काल से बंद है, किस तरीके से परेशानी हुई यहाँ पर?
हाँ, बहुत। ये तो बसें वहीं कोने में खड़ी थी डिपो में, पूरे सारे पार्ट्स चोरी हो गए, कंडम हो गई और रख रखाव नहीं हो रहा है। जनता का पैसे का बहुत नुकसान हो रहा है। उसको बना के ऑक्शन करना चाहिए, सरकारी खाते में जमा करें, उसके बाद ये जो बसें हैं उसको चालू करें।
बिल्कुल देखिए प्रशांत जी, एक बड़ी बात यह भी है कि अब जो नगर निगम ये दावा कर रहा है कि वो ई बसेस 50 ई बसेस को लाने की तैयारी कर रहा है, केंद्र सरकार से अनुमति मिल गई है।
जी बिल्कुल। लेकिन उमेश, थोड़ा सा ये भी बताइए कि जब डिपो में बसें खड़ी थी तो फिर ये सारे जो सामान हैं, टूल्स हैं या फिर इंजन है, ये सारा चोरी कैसे हो गया? ये फिर कहीं मिलीभगत का भी एक अंदेशा भी नजर आता है इसमें।
निश्चित रूप से देखिए, अगर वहां पर नगर निगम का पूरा अमला तैनात है, उसके बाद वहां पर तमाम सिक्योरिटी गार्ड तैनात है, उसके बाद चोरी हो जाना कहीं ना कहीं विभाग के अधिकारियों पर भी संदेह है।
जी
इस पर भी आशंका जाहिर की जा सकती है कि कहीं ना कहीं अधिकारी जो हैं वो कहीं ना कहीं उन चोरों से मिले होंगे जिन्होंने इस पूरी घटना को अंजाम दिया होगा।
जी
हालांकि हमारी प्रशासन से बात हुई है, निगम प्रशासन से, उनका साफ तौर पर कहना है कि अब इस पूरे मामले को वो संज्ञान में ले लिए हैं और इसकी रिपोर्ट जो है जांच कराएंगे और रिपोर्ट भी दर्ज कराएंगे। ये फिलहाल देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ आगे निकल कर सामने आता है, लेकिन ये जरूर है कि यहाँ के शहर की जनता को फिर से सुविधा देने के लिए केंद्र सरकार से 50 ई सिटी बसेस जो हैं वो परमिट हो गई हैं।
जी
वो कब तक यहाँ पर आएंगी वो फिलहाल देखने बात वाली होगी, लेकिन जो 50 बस जो कंडम हो चुकी है उनका क्या हश्र हो रहा है, उस पर क्या निगम आगे करेगी, ये देखने वाली बात होगी।
जी
लेकिन कहीं ना कहीं लोगों को जो है सिटी बस नहीं चलने से काफी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। प्रशांत जी।
बिल्कुल बिल्कुल, शुक्रिया उमेश आपका इस पूरी जानकारी के लिए, धन्यवाद। और सवाल जरूर है कि आखिर ये कंडम हुई कैसे, कौन इसके पीछे है?
जगदलपुर की बात कर लेते हैं। जगदलपुर में हालात ये हैं कि लोग कह रहे हैं सिटी बस तो लापता है, यहां भी सिटी बसें कबाड़ में तब्दील हो रही हैं। जगदलपुर से 150 किलोमीटर दूर कांकेर का भी यही हाल है। आखिर लोगों को राहत कब मिलेगी? उनका सफर आसान होना था। सवाल है कि इस राह में और कितने स्पीड ब्रेकर कबाड़ हो रही सिटी बसों को आखिर कब मिलेगा ग्रीन सिग्नल?
ये सिटी बसें हैं जो अब लापता हो गई हैं। कब चली कब बंद हो गई, बस्तर के कई लोगों को पता ही नहीं। बस्तर के लोगों के लिए तो सिटी बस जैसे गुमशुदा की तलाश है। लोगों से वादा किया गया था सफर आसान होगा, किराया कम लगेगा। मुसाफिरों को भी लगा चलो जेब पर खर्च तो कम होगा, लेकिन राह इतनी आसान न थी। देख लीजिए, खुद सिटी बस को इंतजार है कब उसकी मरम्मत होगी। धूल फांकती कबाड़ में तब्दील हो रही सीट की हालत देख लीजिए। बस के टूटे हुए कांच जिम्मेदारों का आईना दिखा रहे हैं।
नहीं, जब सिटी बस पहली पहली बार आया था तो मैं उसको लाल बाग के ग्राउंड में देखा था और वो शहर में कब चला और कब उसका हालत कंडम हो गया, ये तो 99% लोग जगदलपुर के जो निवासी हैं वो बोल नहीं पाएंगे कि वो बस है कहाँ।
तस्वीर देख के नहीं लगता है कि इन सिटी बसों का फिर से सड़कों में दौड़ेगी। पूरी जो सीट है वो भी ख़राब हो चुकी है। ये एक तरफ से एक इसे गोदाम के रूप में बना दिया गया है और जो सुविधाएं जो लाखों करोड़ की लागत से जो ये सिटी बस का यहाँ लाया गया था जगदलपुर में, उसकी स्थिति तस्वीर देख बता रही है कि उसकी स्थिति किस प्रकार है।
2014 में जगदलपुर बस्तर के लिए 10 सिटी बसेस मिली थीं। करोड़ों की लागत, लेकिन लॉकडाउन में सिटी बसों के पहिए ऐसे थमे कि जाम ही हो गए, जिससे परेशान हुई पब्लिक और जिम्मेदार मौन।
सरकार के कान में डाली नहीं गई ये बात, और डाली भी गई तो फिर उनके भी कान में जू नहीं रहेगा।
लापरवाही अधिकारी की
लापरवाही अधिकारियों की भी और यहाँ ठेकेदार की भी है, जिसने कमाया कमा लिया और बसें पड़ी हुई हैं।
हमारे यहाँ के अधिकारी लोग को ध्यान तक का नहीं है कि यात्रियों के लिए भी कोई सुविधा सरकार ने दी थी, उस सुविधा का लाभ यात्रियों को नहीं मिल पा रहा है।
तो अभी की स्थिति में सभी बस बंद है। इस पर आगे इसमें विचार विमर्श करके आगे जो भी शासन से निर्देश प्राप्त होता है उसके तहत कार्रवाई इसमें आगे की जाएगी।
बस्तर से करीब 150 किलोमीटर दूर कांकेर में भी यही हाल है। करोड़ों की सिटी बस कंडम हो रही है। सिटी बस के पहिए जाम क्या हुए, शराबियों के लिए ये जाम छलकाने का अड्डा बन गया। पब्लिक की जेब पर फिर वही बोझ, प्राइवेट बसों की मनमानी और किराया दो गुना।
कबाड़ में तब्दील हो चुके हैं और ये सब जो बसें हैं आप देख सकते हैं, ये सब बसें जो हैं भाजपा सरकार के समय में ये सिटी बसें जो है ऐसे रास्तों पर चलती थी जहां पर गाड़ियां नहीं जा सकती थी, उन यात्रियों को उससे फ़ायदा मिलता था, लेकिन अब ये बसों के पहिए थम चुके हैं।
जैसे जैसे बसें जो है उसमें मेंटेनेंस नहीं किया गया और इसको जो है एक मतलब प्राइवेट एजेंसी को दे दिया गया था।
ऑपरेटरों को द्वारा जो मनमानी की गई थी बसों की मरम्मत को लेकर, जनता से वो तो पैसा कमाते रहे हैं, मगर उस हिसाब से वाहनों का मरम्मत नहीं किया जाता था समय पर।
यात्रियों को राहत देने के लिए सड़क पर सरपट दौड़ती सिटी बस जिस हालत में है वो लापरवाही की हद है। जगदलपुर में श्रीनिवास नायडू और कांकेर में खेम नारायण के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, news18 Madhya Pradesh Chhattisgarh.
जहां तो श्रीनिवास नायडू हमारे साथ जुड़ गए हैं और जानकारी के साथ। श्रीनिवास, तस्वीरें तो यहां भी लगभग लगभग ऐसी ही हैं कि कोई बस जुआरियों का अड्डा बन गई तो कोई पूरी तरह से कंडम हो चुकी है। आखिर इसके लिए जिम्मेदार कौन है? दूसरा ये कि दोबारा अब सड़कों पर इन्हें इन बसों को लाने की बात कही जा रही है, वाकई संभव है क्या?
देखिए, 2014 में तत्कालीन सरकार भाजपा सरकार द्वारा 30 बसें सिटी जो बस है बस्तर में मिली थी, जिसमें से 10 बसें बीजापुर दंतेवाड़ा और 10 बसें कांकेर को दी गई थी और जो 10 बसें थी, 10 बसें जो थी ना वो बस्तर जिले को दी गई थी।
जी
और ये उम्मीद जताई थी लोगों ने कि सिटी बस चलने से यहाँ के लोगों को कम खर्चे में एक स्थान से दूसरे स्थान जाने का मौका मिलेगा। टेंडर की प्रक्रिया की गई और टेंडर की प्रक्रिया के बाद बस का संचालन भी शुरू किया, लेकिन कोविड काल के आते ही जो सिटी बस थी 10 बसें पूरी तरह से खराब हो गई।
जी जी
हमारे साथ कुछ लोग मौजूद, इनसे बात करते हैं कि जो 10 बसें आई थी क्या इनको फायदा मिला? सर, क्या लगता है जो 10 बसें आई थी वो कभी दिखी सड़कों में या फिर आप लोगों को कभी फायदा मिला?
उन बसों से कुछ दिनों तक तो फ़ायदा था, बाद में मुझे पता ये चला हमारे मित्रों के द्वारा कि ब्लॉक ब्लॉक में जो बसों को दिया गया था कि आप लोग चलाइए, तो वो कंपनी थी SML company की बस, जिसका मूल रूप से जो सेंटर है वो रायपुर था, जबकि बस्तर 300 किलोमीटर दूर, यहाँ कोई मैकेनिक नहीं, कोई उनका वो वर्कशॉप नहीं। तो ये एक नट भी यदि उस बस का ख़राब होता है तो वो बस खड़ी हो जाएगी या फिर रायपुर से बुला के लाओ। ये कितनी बड़ी विडंबना है। टाटा है, मर्सिडीज बेंज है और महिंद्रा है, यहाँ की छोटी बसों को हमारे बस्तर की आवश्यकता है, ना कि उतनी बड़ी लंबी बसें।
सर, क्या लगता है जो फायदा मिला था मिला क्या?
नहीं, बस्तर वासी को जिस प्लान के तहत सिटी बसें यहाँ शुरू की गई थी उसका फ़ायदा यहाँ के आम लोगों को नहीं मिल रहा है। अभी फिलहाल कोविड के बाद से वो बसें पड़ी हैं और वो बसें ऐसी पड़ी हैं कि उसका लाभ किसी ग्रामीण क्षेत्र में नहीं मिल रहा है, क्योंकि हम ग्रामीण से जुड़े हुए हैं। हमारे स्कूल, कॉलेज और हमारे ग्रामीण क्षेत्र पहुँच, इवन कि हमारे मेडिकल कॉलेज तक भी हमारे लोगों को फ़ायदा नहीं मिल पा रहा है जाने आने।
क्या लगता है करोड़ों की लागत से जो आया बस, क्या लोगों को मिला कुछ? कब चालू होगी कुछ मालूम है?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो यह है कि बस्तर एक आदिवासी क्षेत्र है और बस्तर आदिवासी क्षेत्र में अंदरूनी कई ऐसे इलाके हैं जहां पे आज भी सड़कों की स्थिति बहुत ख़राब है। वो उन जगहों पर बसों को चलाने के लिए ये जो क्या बोलना चाहिए 5 स्टार बसें हैं, ये बसें यहाँ नहीं चल पाएंगी। जैसा कि अभी व्यास सर ने बताया कि वहाँ यहाँ पे महिंद्रा और ऐसी टिकाऊ गाड़ियाँ चाहिए। तो कुल मिला करके जो है बस्तर को सिटी बसों का फ़ायदा नहीं मिला, करोड़ों रुपए पानी में चले गए।
क्या लगता है सर, देख रेख के अभाव में या लापरवाही कहीं लगती है?
बिल्कुल इसमें लापरवाही है। नहीं तो एक चीज़ बताइए, अगर देख रेख होती तो बसें कंडम क्यों होती? तो निश्चित रूप से इसमें लापरवाही है। और जब बसें चल रही थी तो आपको बकावंड, तोकापाल, लोहंडीगुड़ा, बस्तर तक के लोग आना जाना चाहते, आना जाना करते थे, लेकिन उसके बंद होने के बाद वो सुविधा यहाँ नहीं है और उसका फ़ायदा जो शहर के अंदर ऑटो चला रहे हैं वो मनमाने ढंग से किराया।
जी जी बिल्कुल श्रीनिवास, लोगों को राहत जरूर मिली थी शुरुआती दौर में, लेकिन ये राहत लंबी नहीं चल पाई और बहुत जल्दी राहत रफू चक्कर भी हो गई। बहुत शुक्रिया श्रीनिवास आपका इस पूरी बातचीत के लिए, जानकारी के लिए। लोगों से आपने प्रतिक्रियाएं भी ली, लेकिन स्वाभाविक है कि जो सिटी बसें चलाने का वादा या कहें जो सड़कों पर उतारी गई थी, आखिर वो कंडम क्यों हो गई, कैसे हो गई, अब दोबारा इन्हें चलाने का वादा किया जा रहा है। देखना होगा कि आखिर प्रशासन अपने इस वादे पर कब तक खरा उतरता है। Alarm में बस इतना ही।